नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.Bhavesh। आज मैं आपको एक वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ जो है कार्बोहाइड्रेट या sugar से संबंधित। कार्बोहाइड्रेट बोल दीजिए या आप sugar बोल दीजिए, दोनों एक ही बात होती है। तो जो हमारा कार्बोहाइड्रेट या sugar जो है हमारी बॉडी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, खासकर हमारे हार्ट के लिए। हमारे हार्ट के लिए वेरी इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि जो हम sugar लेते हैं हमारी बॉडी में जाता है और हमारी बॉडी की जितनी भी सेल हैं उस sugar का उपयोग करके एनर्जी बनाती हैं। क्योंकि हमारी बॉडी का जो एनर्जी बनाने का सबसे इम्पॉर्टेंट जो स्रोत है, जो सोर्स है, वो होता है sugar. तो यदि आप sugar लेंगे, sugar बॉडी में जाएगी और सेल के द्वारा उपयोग होकर एनर्जी बनाएगी। वैसे ये sugar क्या होगी, हमारी हार्ट की जो सेल हैं उनके द्वारा उपयोग करके भी क्या होगी, एनर्जी बनाएगी। जो हार्ट की सेल हैं वो भी लगातार, हार्ट हमारा लगातार चौबीसों घंटे काम करता रहता है और लगातार उसको एनर्जी की सप्लाई होती रहती है और लगातार एनर्जी की डिमांड उसके पास बनी रहती है, मतलब उसको लगातार एनर्जी मिलती रहनी चाहिए। यदि आप <clears throat> प्रॉपर बैलेंस sugar लेते हैं, एक बैलेंस कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, तो हमारा जो कार्बोहाइड्रेट है, जो sugar है, वो हमारे हार्ट में एनर्जी बनाता है। लेकिन साथ में कुछ जो sugar का मॉलिक्यूल होते हैं हार्ट की सेल में या हार्ट की मसल्स में जाके जमा हो जाते हैं, स्टोर हो जाते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोजन। ठीक है, तो जो sugar का मॉलिक्यूल है वो हार्ट में जाकर जमा हो जाता है, हार्ट की मसल्स में जाके जमा हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं ग्लाइकोजन। ठीक है, मतलब वो एक्स्ट्रा मात्रा में वहाँ जाके जमा हो जाता है। यदि जब हम कभी, जब कभी हम <clears throat> प्रॉपर sugar नहीं ले पाते हैं, यदि हम खाली पेट रहते हैं, लंबे समय तक खाली पेट रहते हैं, एक दो दिन खाली पेट होते हैं, तो हमारी बॉडी में जो <clears throat> एनर्जी, जो जिससे sugar से एनर्जी जो बन रही है, उस sugar की मात्रा कम हो जाती है। तो इससे इसका मतलब है कि एनर्जी की मात्रा भी कम होने लगेगी, मतलब बॉडी के अंदर एनर्जी प्रॉपर नहीं बन पाएगी। तो उसके कारण हमारे हार्ट में एनर्जी की कमी हो सकती है, क्योंकि हार्ट को तो लगातार काम करना है, चाहे आप sugar खाओ या ना खाओ। तो उस कंडीशन में जो एक्स्ट्रा जो sugar हमारे हार्ट की मसल्स में जमा हुआ, जो जिसे हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोजन बोलते हैं, वो जो ग्लाइकोजन है वो उस टाइम टूट जाता है जब हम sugar नहीं लेते हैं। जब हमारी बॉडी में sugar की कमी होने लगती है तो जो एक्स्ट्रा sugar है वो टूट के, मतलब जो ग्लाइकोजन है वो टूटकर हमारे हार्ट की मसल्स को या हार्ट की सेल को एनर्जी प्रोवाइड करने में very very important role play करता है। तो sugar इतना इम्पॉर्टेंट मॉलिक्यूल है हार्ट की मसल्स के लिए, क्योंकि ये जो sugar का मॉलिक्यूल होता है वो वहाँ जाके जमा हो जाता है और जब कभी हमारी बॉडी में sugar की मात्रा कम होती है, कार्बोहाइड्रेट की मात्रा कम होती है, तो ऑटोमेटिकली एनर्जी बनाने वाला जो मॉलिक्यूल कम हो गया है। तो इस कंडीशन में हमारे हार्ट को कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि हमारे हार्ट के पास ग्लाइकोजन होता है और ये जो ग्लाइकोजन है ये टूट कर क्या बनाता है, एनर्जी बनाता है और हमारे हार्ट की फंक्शन को, हार्ट के नॉर्मल फंक्शन को बनाए रखता है, जिससे हमारा हार्ट प्रॉपर काम करता रहता है। इसलिए जो sugar का मॉलिक्यूल है, यदि आप बैलेंस sugar प्रॉपर लेते रहेंगे तो वो हमारी बॉडी के लिए फ़ायदेमंद तो होती है, लेकिन हार्ट के लिए भी very very important role play करती है। हार्ट के फंक्शन को मैनेज करने में बहुत उपयोगी रोल प्ले करती है। नमस्कार दोस्तों।